हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि यदि किसी पेशेंट के फेफड़ों में पानी भरा है तो उस पानी को सुखाने के लिए हमको बेस्ट इंजेक्शन कौन सा चुनना होगा। देखो फ्रेंड्स, जब आप फर्स्ट टाइम ही किसी पेशेंट का अच्छे तरह से इलाज करेंगे तभी पेशेंट आपके पास दोबारा आएगा। तो आपको बेस्ट इंजेक्शन चुनना है, ना कि आपको ये देखना है कि मोनोसेफ लगाना है कि ये लगाना है कि ये लगाना है। तो देखो फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपको एमोक्सिक्लेव वन पॉइंट टू ग्राम में इंजेक्शन को चुनना होगा, जिसमें कॉम्बिनेशन होता है एमोक्सिसिलिन पोटेशियम, ये बारह सौ एम जी में होता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये इंजेक्शन बहुत बेस्ट है। यदि किसी पेशेंट के फेफड़ों में पानी भरा है तो इस इंजेक्शन से बहुत आसानी से पेशेंट के उस पानी को सुखाया जा सकता है, फेफड़ों के पानी को सुखाया जा सकता है। तो आपको फर्स्ट टाइम में इस इंजेक्शन को ही चुनना है। इस इंजेक्शन को आपको सुबह में लगाना है, आपको दो इंजेक्शन को लगाना होगा। देखो पहले आप आपको लगाना होगा एमोक्सिक्लेव वन पॉइंट टू ग्राम में, सुबह में इस इंजेक्शन को लगाना है। ठीक है फ्रेंड्स, आपको डरना नहीं है। वन पॉइंट टू ग्राम में बहुत से पेशेंट मात्रा को देखकर डर जाते हैं, यानी डोज को देखकर डर जाते हैं कि यार बारह सौ एम जी में पेशेंट को गड़बड़ नहीं हो जाए, तो आपको डरना नहीं है बिल्कुल। देखो फ्रेंड्स, उसके बाद आपको लगाना है एमिकासिन सल्फेट पाँच सौ एम जी में, यानी शाम के समय। सुबह में आपको लगाना है एमोक्सिक्लेव, शाम को लगाना है एमिकासिन। ठीक है friend, five hundred M G में। देखो फ्रेंड, इस इंजेक्शन का काम है जो कि आपको परेशानी हो रही है, जो पानी बढ़ रहा है आपके, तो उस पानी को बढ़ने से रोकेगा। ये आपके पानी को बढ़ने से रोक देगा और एमोक्सिक्लेव उसको बहुत आसानी से सुखा देगा। ठीक है फ्रेंड्स, जिससे कि आपको परेशानी और ज़्यादा ना हो और जल्दी बहुत कम समय में कवर कर दिए कर लिया जाए, यानी बहुत कम समय में सुखा दिया जाए। देखो फ्रेंड्स, आपको इन दो इंजेक्शनों को कम से कम पाँच से छः दिन लगाना है। ठीक है फ्रेंड्स, पाँच से छः दिन। लेकिन पाँच से छः दिन के बाद आपको इंजेक्शन को चेंज करना होगा। देखो फ्रेंड्स, पाँच से छः दिन के बाद आपको मोनोसेफ लगा देना है, केवल इन दोनों इंजेक्शन को छोड़ देना है, पीछे वालों को, एमोक्सिक्लेव और अमीकासिन इंजेक्शन को। उसके बाद आपको पर डे लगा देना है मोनोसेफ। पर डे आपको तीन से चार दिन इसको लगाना है। उसके बाद आपको पेशेंट की कंडीशन देखनी है, फिर कंडीशन के अनुसार आपको इंजेक्शन लगाना होगा। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन इतने दिन में पेशेंट का पानी सूख जाता है। यदि पानी नहीं सूखा है तो आपको कंटिन्यू इसी इंजेक्शन को लगाते रहना है, पेशेंट को आराम मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपको इस बात का बहुत ध्यान रखना है, आपको इन तीन इंजेक्शन को चुनना होगा। देखो फ्रेंड्स, आप ये इंजेक्शन अठारह साल से ऊपर के व्यक्ति को लगाना है एमोक्सिक्लेव, ठीक है, क्योंकि बहुत हैवी एंटीबायोटिक इंजेक्शन है, बारह सौ एम जी में। फिर अमिकासिन भी आप लगाएंगे, तो आप अठारह साल से ऊपर के व्यक्ति को चुनें। यदि अठारह साल से कम उम्र के व्यक्ति को ये परेशानी है तो आप पेशेंट को छोड़ दें। ठीक है फ्रेंड्स, आपके लिए यही बेहतर रहेगा। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ।